हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम जनरल साइंस के कुछ बेसिक क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आप अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, because nauni university के एग्ज़ाम में 50 मार्क्स की जनरल साइंस होगी जो एक मेजर रोल प्ले करेगी आपकी सिलेक्शन में। बहुत से लोग अच्छे से प्रिपेयर कर चुके हैं, because exam postpone हो गया है तो थोड़ी उनमें हलचल देखने को मिल रही है कि एग्ज़ाम कब होगा। एग्ज़ाम जब भी होगा, बट आप अपनी प्रेपरेशन का लेवल बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में कि आपने कितने क्वेश्चंस जो है वो परफेक्टली यहाँ से सॉल्व किए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Which of the following pairs of physical quantities has the same dimensions. देखिए एग्जाम में क्या होता है कि एक तो सिलेक्शन के हमें you know pressure रहता है, एग्जाम अच्छे से करना आता है, तो बेसिक क्वेश्चंस भी हम गलत करते हैं, सभी करते हैं। तो यहाँ पर आप सभी जानते हैं कि जो हमारा राइट आंसर होगा वर्क एंड एनर्जी, दोनों के जो फंडामेंट सॉरी डायमेंशंस है वो सेम है, because work and energy दोनों एक ऐसी फॉर्म है जो म्यूचुअली कन्वर्टेबल है। आप वर्क को एनर्जी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और सेम एनर्जी को आप वर्क में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अगर हम वर्क का डायमेंशनल फॉर्मूला देखें तो वर्क आपके पास क्या होता है, ये होता है आपके पास फोर्स इंटू डिस्टेंस। तो आप जानते हैं कि जो फोर्स होता है होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी कि M L T minus two, and S is your distance यानी कि एल। तो आपके पास जो वर्क का डायमेंशनल फॉर्मूला बनता है वो बनता है M L two T minus two. तो अगर आप बात करते हैं पावर की, तो पावर क्या होता है, पावर होता है आपका वर्क अपॉन टाइम। तो इसका जो dimensional formula M L two T minus two divide by time के लिए आप क्या करेंगे टी। तो यहाँ से आपके पास आ जाए M L two T minus three, ठीक है। तो यहाँ से ये तो गलत हो जाता है क्योंकि वर्क एंड पावर की तो वैसे ही नहीं हो सकते हैं। और फोर्स का आपको मैंने बताया है, फोर्स एंड पावर का भी नहीं हो सकता है, मोमेंटम एंड एनर्जी का भी नहीं होगा। तो यहाँ पर जिसका करेक्ट आंसर है वो है आपका option D, work and energy. The slope of a velocity time graph represent. मान लीजिए अगर आपके पास ये वेलोसिटी है, ये टाइम है, तो इसका जो स्लोप होगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा। तो ये आप जानते हैं ये आपका डी एक्स होता है, ये आपका डी वाई यानी कि x x x axis and Y axis. तो आपका आप जानते हैं कि टेंजेंट जो थीटा होता है वो आपका बनता है D Y by D X, यानी कि वेलोसिटी अपॉन टाइम क्या करेंगे, वेलोसिटी अपॉन टाइम क्या होता है, एक्सेलरेशन। तो option A slope of velocity time graph आपको क्या देता है, वो देता है आपका एक्सेलरेशन। अगर मैं ये मानूं ये वेलोसिटी है टाइम है, तो एरिया अंडर इस ये, ये वाला जो एरिया होगा वो आपको क्या देगा, वो आपको देगा डिस्टेंस। तो आप ये भी याद रख सकते हैं एरिया अंडर ग्राफ। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। Newton's first law is called as. देखिए बेसिक क्वेश्चंस है, तो देखते हैं आप कितना कर पाते हैं। अदर जो हमारी वीडियोस होंगी उसमें हम थोड़ा और लेवल के जिस तरीके से आपका रिस्पांस होगा या जो भी सजेशंस होंगे उसके हिसाब से हम करेंगे। तो Newton's first law is called, तो देखिए law of moment, law of energy, law of inertia and momentum.
तो लॉ ऑफ इनर्शिया होता है आपका न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, बिकॉज ये आपके <coughs> लॉज ऑफ मोशंस में आते हैं, Newton's law, first law, second law and third, third law. Because जो, जो भी किसी भी ऑब्जेक्ट की जो एक स्टेट होगी वो उसी स्टेट में रहेगा अनटिल उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स एक्ट करता है। जैसे मान लीजिए कोई कार है तो वो खड़ी ही रहेगी, ठीक है, अगर जब तक आप उसे एक्सटर्नल फोर्स नहीं देंगे। बाकी अब लॉ ऑफ एनर्जी जानते हैं, ठीक है, law of moment and momentum भी जानते होंगे। A slow running pendulum clock can be speeded up by, अगर आपकी जो स्लो रनिंग पेंडुलम है आप उसे कैसे स्पीड अप कर सकते हैं, तो इसका जो राइट आंसर होगा to by reducing the length of bob, तो ये आपका राइट आंसर है। जब मैंने इसे देखा तो बुक में इसका आंसर ऑप्शन डी है, बट ये गलत है। तो आपको ये भी ध्यान देख रखना है कि जो आप पढ़ते हैं वो आपका सही हो, बिकॉज बुक्स में भी सम टाइम एरर होता है, तो उसमें वो सभी को ही पता है कि परफेक्ट करना मुश्किल हो जाता है। तो आप सभी जानते हैं कि जो हमारा टी है, देखिए ये दो कांस्टेंट है, तो आपका जो रिलेशनशिप है वो डायरेक्टली है एल के साथ, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता है कि जो आपका है ये डिपेंड करेगा आपकी लेंथ पर, तो reducing the length of bob. बाकी वेट का कोई रिलेशनशिप नहीं है आपका स्पीड, इसका जो रनिंग पेंडुलम है या उसकी स्पीड से या उसकी ऑसिलेशन से कोई भी नहीं है, तो आपने याद रखना reducing the length of bob. Green house effect is heating up of earth's atmosphere which is due to, जो आपके ग्रीन हाउस इफेक्ट होते हैं वो किस कारण होते हैं, तो आपने याद रखना है जो आपकी इंफ्रारेड रेज होती हैं या आपकी जो और भी ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, आपकी मीथेन हो गया या आपके वाटर वेपर्स हो गया, तो ये सभी आपके ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। क्या होता है कि जैसे सन से जो भी हमारी लाइट आती है या एनर्जी आती है अर्थ पर, तो वो क्या होता है कि वो आपके एटमॉस्फेयर में जैसे आती है वो बार बार ट्रैप हो जाती है वो, फिर इससे क्या होता है कि आपका जो है वो टेम्परेचर जो है वो राइज कर जाता है, तो वहीं से ही आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो बनता है। बाकी आप अब सभी जानते हैं कि जो हमारी ओजोन लेयर होती है वो आपकी यूवी रेस से हमें प्रोटेक्ट करती है। और क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो आपकी ओजोन लेयर है वो कौन, सॉरी ओजोन जो है वो कौन सी लेयर में पाई जाती है, वो आपकी है वो स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। और ये भी पूछा गया कि ओजोन लेयर में जो है वो होल हुआ था तो वो कौन सी जगह पर हुआ था, वो है आपका अंटार्कटिका पे। आप ये भी आ, पूछा जाता है। एक्सरेज के बारे में ये पूछा जाता है कि आपको मुझे बताना है कि देखिए आपको क्या करना है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो भी हमारी स्पेक्ट्रम है आपकी जो विजिबल लाइट है या अदर लाइट है कि, तो उनमें जो उनकी वेवलेंथ्स है उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। एक्सरे से ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि <coughs> इसकी जो डिस्कवरी है वो <coughs> सॉरी किसने की थी, तो आपने याद रखना है विलियम रोएंटजेन। तो बाकी क्वेश्चंस हम इनसे रिलेटेड ज़रूर करेंगे आने वाली वीडियोस में, जैसा आपका रिस्पॉन्स रहेगा। विच इज़ नेचुरल कोलॉइड, तो नेचुरल कोलॉइड क्या होगा हमारे पास, यहाँ पर होगा ऑप्शन सी ब्लड। तो ब्लड की जो ब्लड ग्रुप्स हैं हमारी, वो उसकी खोज किसने की थी या उसकी डिस्कवरी किसने की थी, तो आपने याद रखना है Landsteiner. Heating of an ore below its melting point in the absence of air is known as, तो इसे कहते हैं हम calcination. Option is the right answer. बाकी रोस्टिंग होता है कि जो हमारे ओर्स होते हैं, मेटल ओर्स होते हैं, उन्हें जब हम ऑक्साइड्स में कन्वर्ट करते हैं in the presence of air, उसे कहते हैं हम रोस्टिंग। स्मेल्टिंग होता है कि जो आप मेटल्स को प्रोड्यूस करते हैं फ्रॉम इट्स कोर, तो बाकी तो ये आप जानते हैं, रिफाइनिंग तो आप जानते ही हैं। Which of the following processes the crude petroleum substance undergo to obtain various hydrocarbons? तो अगर जो हमारा क्रूड ऑयल होता है उसके बाद उसकी जो हम रिफाइनिंग करते हैं तो वेरियस हाइड्रोकार्बन्स हम कैसे निकालते हैं, वो निकालते हैं आप फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। सब्लिमेशन आप जानते हैं, सब्लिमेशन क्या होता है, जब आपका कोई भी सॉलिड है वो डायरेक्टली कन्वर्ट होता है आपका गैसियस स्टेट में। अदरवाइज ऐसा होता है कि आप सॉलिड से लिक्विड में जाते हैं फिर आप गैसियस स्टेट में जाते हैं। तो बाकी डिस्टिलेशन आप जानते हैं, इवेपोरेशन आपको पता ही है कि जो हम आ, कोई भी जो लिक्विड है जब ऑन हीटिंग वो आपकी गैसियस स्टेट में कन्वर्ट होता है। The aliphatic hydrocarbon which contain double covalent bonds are known as, तो ऐसे जिनमें डबल कोवलेंट बॉन्ड्स होते हैं उन्हें कहते हैं हम, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following compounds does not contain a carbo carboxylic acid group? तो कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप किसमें नहीं है, आपका जो है पिक्रिक एसिड, और विनेगर में है आपको सभी जानते हैं C S three C W H, और कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप क्या होगा, आर सी डब्ल्यू एच, मतलब यहाँ पर आप जो है वो अटैच करेंगे, बाकी तो ये आपका मेन ग्रुप होगा। बाकी बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, सेल्यूलर टोटिपोटेंसी इज, इसका जो राइट आंसर होगा ये बायो वाले जो है वो अच्छे से जानते होंगे, capability of plant cells to form complete plant. Which organelle is called as director of cell? Director of cell किसे कहते हैं हम, इसका जो राइट आंसर है न्यूक्लियस। माइटोकॉन्ड्रिया से तो आप जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया को हम पावर हाउस के नाम से जानते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, which of the following structure of plant is responsible for transpiration. तो ट्रांसपीरेशन किससे होती है? वो होती है आपकी स्टोमेटा से। जाइलम आप जानते हैं जो आपका रिस्पॉन्सिबल है टिश्यू वाटर के लिए, वाटर सप्लाई के लिए, और बाकी फ्लोएम आप फूड के लिए जानते हैं। तो ये आप बायोलॉजी वाले अच्छे से समझते होंगे। प्रोटीन्स आर एब्सेंट इन, आप जानते हैं प्रोटीन्स किस में एब्सेंट होगी, वो होगी आपकी सलाइवा में। सलाइवा में आपका एक एंजाइम होता है, वो होता है आपका लाइपेज, आपने याद रखना है। अब बाइल जूस कहाँ से निकलता है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ये निकलता है आपका लीवर से और पेंक्रियास से जो आपका इंसुलिन सिक्रेट होता है, आपने ये भी याद रखना है, आपको पता ही होगा। तो इस तरीके से आप याद रखते हैं। बॉर्डेटेला, नेक्स्ट क्वेश्चन है बॉर्डेटेला पर्टुसिस कॉजेज। तो ये क्या कॉज करता है, ये कहता है आपकी हुपिंग कफ। गनोरिया क्या होता है, देखिए ये भी आपका एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है जिसे हम एसटीडी कहते हैं। ये आपकी मेल या फीमेल दोनों में हो सकता है। और जो आपके सिफिलिस है ये भी आपका एक एसटीडीएस, ठीक है। तो आप ये याद रख सकते हैं, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सा एसटीडी है। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना स्कोर बता सकते हैं कि आपका स्कोर क्या रहा है, आप फीडबैक दे सकते हैं, कोई भी आपका सजेशन है वो दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में। इनकेस आपको किसी भी सॉल्यूशन में मिस्टेक लगती है आप बता सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अच्छे से प्रिपेयर करें। Till then have a good time, take care.